सभी को नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे यांत्रिक तथा सावयवी एकता के बारे में। दुर्खीम ने अपनी सर्वप्रथम प्रकाशित होने वाली पुस्तक समाज में श्रम विभाजन में यांत्रिक तथा सावयवी एकता की अवधारणा को विस्तार पूर्वक समझाया है। दुर्खीम का मानना है कि यांत्रिक और सावयवी एकता की दशा सामाजिक संगठन के दो भिन्न स्वरूपों को स्पष्ट करती है। आगे दुर्खीम ने लिखा है, सामाजिक एकता समाज की एक नैतिक आवश्यकता है तथा जब किसी समाज अथवा समुदाय की आवश्यकताएँ बदलने लगती हैं तो सामाजिक एकता की प्रकृति भी बदलने लगती है। उन्होंने श्रम विभाजन को एक ऐसे तथ्य के रूप में स्वीकार किया जो एक विशेष प्रकार की सामाजिक एकता को जन्म देते हैं। इसका अर्थ है कि श्रम विभाजन के पहले और बाद में जिस सामाजिक एकता के दर्शन होते हैं, उसकी प्रकृति में हमें काफ़ी भिन्नता देखने को मिलती है। बाहरी तौर पर श्रम विभाजन एक ऐसी दशा है जिसमें विभिन्न लोग अलग अलग कार्यों के द्वारा अपनी आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। कार्यों के विभाजन के कारण श्रम विभाजन को अक्सर सामाजिक एकता के विरुद्ध समझ लिया जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। श्रम विभाजन का मुख्य प्रकार्य एक दूसरे से भिन्न कार्यों को करने वाले व्यक्तियों के जीवन में एकता उत्पन्न करना है, क्योंकि एक दूसरे की सहायता के बिना कोई भी व्यक्ति अपने लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर सकता। अर्थात व्यक्ति को अपने लक्ष्य तक पहुँचने के लिए समाज में रहने वाले अन्य व्यक्तियों की सहायता की आवश्यकता होती है। सामान्य जीवन में भी हम केवल उन्हीं व्यक्तियों से संबंध नहीं रखते जो हमारे समान होते हैं, बल्कि उन व्यक्तियों से भी हमारे घनिष्ठ संबंध होते हैं जिनके विचार, उनकी मनोवृत्तियाँ और उनके कार्य हमसे काफ़ी भिन्न होते हैं। इस दृष्टिकोण से दुर्खीम ने अपनी पुस्तक के प्रथम भाग में सामाजिक एकता की प्रकृति और दूसरे भाग में श्रम विभाजन के विभिन्न पक्षों की विवेचना की है और श्रम विभाजन तथा सामाजिक एकता के पारस्परिक संबंध को स्पष्ट किया है।
अब हम डिस्कस करते हैं दुर्खीम के अनुसार सामाजिक एकता की अवधारणा। सभी विद्वानों ने किसी न किसी रूप में सामाजिक एकता को सामाजिक जीवन की एक अनिवार्य विशेषता बताया है, लेकिन दुर्खीम ने एक व्यवस्थित और तार्किक आधार पर सामाजिक एकता को एक ऐसे आधार के रूप में स्वीकार किया है जिसकी प्रकृति के अनुसार ही विभिन्न समाजों की प्रकृति को समझा जा सकता है। अर्थात जिस प्रकार का सामाजिक एकता समाज में पाई जाती है, उसी प्रकार का समाज का स्वरूप होगा। दुर्खीम का विचार है कि समाज का विकास व्यक्तियों पर आधारित नहीं होता, बल्कि व्यक्ति उस सामाजिक एकता के अधीन होते हैं जो समाज को संचालित और नियंत्रित करती है। इसका तात्पर्य है, है कि समाज का वास्तविक अस्तित्व उस सामूहिक चेतना में होता है जिसके आधार पर समाज में एक विशेष प्रकार की एकता विकसित होती है। एकता समाज की नैतिक आवश्यकता है। जैसे जैसे सामाजिक जीवन की आवश्यकताएँ विकसित होती हैं, एकता जैसे सॉरी जैसे जैसे सामाजिक जीवन की आवश्यकताओं में परिवर्तन होता है, सामाजिक एकता की प्रकृति में भी परिवर्तन होने लगता है। इस प्रकार सामाजिक एकता एक परिवर्तनशील दशा है। विभिन्न समाजों में होने वाले परिवर्तनों को ध्यान में रखते हुए दुर्खीम ने बताया कि सामाजिक एकता में होने वाला परिवर्तन यान्त्रिक एकता से सावयवी एकता की ओर ले जाता है। यह सामाजिक एकता लोगों की सामूहिक चेतना से संबंधित होती है। सामूहिक चेतना को समझाते हुए आगे दुर्खीम ने लिखा है, सामूहिक चेतना एक ऐसा तथ्य है जो किसी समाज में लोगों की सांस्कृतिक, नैतिक और बौद्धिक समानताओं से उत्पन्न होती है। सामूहिक चेतना का माध्यम व्यक्ति है, लेकिन सामूहिक चेतना की प्रकृति व्यक्तिगत चेतना से भिन्न होती है। आदिम समाजों से लेकर आज तक कोई भी ऐसा समाज नहीं मिलेगा जिसमें सामाजिक एकता का एक विशेष रूप न पाया जाता रहा हो। इसका कारण यह है कि सामाजिक एकता के बिना न तो लोगों के बीच व्यवस्थित संबंधों का विकास हो सकता है और न ही उनकी आवश्यकताएँ पूरी हो सकती हैं।
इससे स्पष्ट होता है कि सामाजिक एकता एक ऐसा तथ्य है जिसका सामूहिक चेतना से घनिष्ठ संबंध होता है। दुर्खीम ने आदिम समाजों का उदाहरण देते हुए बताया कि समाजों में व्यक्तियों में बहुत अधिक समानताएँ होने के कारण उनमें सामूहिक चेतना बहुत विकसित रूप में देखने को मिलती है। इसका तात्पर्य है कि समाज में विभिन्न व्यक्तियों, समूहों के बीच समानताएँ जितनी बढ़ती हैं, सामूहिक चेतना का स्वरूप भी उतना ही स्पष्ट और शक्तिशाली होता जाता है। आदिम समाजों में समुदाय की एकता सामुदायिकता की भावना पर आधारित होती है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि सामुदायिकता की भावना को ही सामूहिक चेतना का दूसरा रूप कहा जा सकता है। दुर्खीम ने यह भी स्वीकार किया कि सामाजिक एकता को बनाए रखने के लिए समाज में नियंत्रण की जिस व्यवस्था को लागू किया जाता है, उसे भी सामूहिक चेतना से पृथक करके नहीं समझा जा सकता। सामाजिक एकता की प्रकृति में होने वाले परिवर्तन को ही दुर्खीम ने सामूहिक चेतना की प्रकृति में होने वाले परिवर्तन के आधार पर स्पष्ट कर दिया। उन्होंने उदाहरण दिया कि जब किसी समुदाय में सामूहिक चेतना बहुत शक्तिशाली होती है तो वह अपनी एकता को लोग एक नैतिक तथ्य के रूप में स्वीकार करने लगते हैं। इसी कारण ऐसे समाजों में दमनकारी कानून लागू किए जाते हैं। ये वे कानून हैं जिनके द्वारा व्यक्तिगत की जगह सामूहिक हितों पर अधिक ध्यान दिया जाता है। जो लोग सार्वजनिक हितों को आघात पहुंचाते हैं, उन्हें शारीरिक यातना अथवा हत्या के रूप में कठोर दंड दिया जाता है। ऐसे कानूनों का आधार समूह की नैतिकता होती है, चाहे वह क्रूर हो अथवा कष्टकारी। यदि किसी समाज में लोगों के बीच एक ऐसी एकता विकसित होने लगती है जिसमें सामूहिक चेतना की तुलनात्मक रूप से कम पाई जाती हो तो वहाँ प्रतिकारी कानून अथवा क्षतिपूर्ति करने वाले कानूनों के द्वारा लोगों के पारस्परिक संबंधों में संतुलन बढ़ाने का प्रयत्न किया जाता है। यह कानून सुपरिभाषित होते हैं तथा प्रशासन और न्यायालयों के द्वारा इन्हें प्रभावपूर्ण बनाया जाता है। दुर्खीम के अनुसार आदिम और सरल समाजों में जब श्रम विभाजन का बहुत सरल रूप विद्यमान था, तब उनकी सामूहिक चेतना बहुत विकसित थी। इसी कारण इन समाजों में दमनकारी कानूनों पर आधारित सामाजिक एकता की प्रधानता थी।
इसके बाद जैसे जैसे श्रम विभाजन का रूप जटिल और व्यापक होता चला गया, सामूहिक चेतना कमज़ोर पड़ जाने के कारण प्रतिकारी कानूनों पर आधारित सामाजिक एकता में वृद्धि होने लगी और इस प्रकार सामाजिक एकता को श्रम विभाजन, सामूहिक चेतना की प्रकृति तथा नियंत्रण की व्यवस्था से पृथक करके नहीं समझा जा सकता, क्योंकि ये तीनों ही एक दूसरे पर निर्भर हैं। जैसे जैसे समाज में श्रम विभाजन बढ़ता जाता है, सामूहिक चेतना में धीरे धीरे कमी आने लगती है और उसके स्थान पर व्यक्तिगत चेतना समाज में स्थान लेने लग जाती है। इस प्रकार से दुर्खीम ने समझाया कि श्रम विभाजन के बढ़ने के साथ साथ हम यांत्रिक एकता से सावयवी एकता वाले समाज।